Rose Tree दो चार और।
दोस्तों, यहाँ पर यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, यह ली गई है आपकी एन की कक्षा दूसरी की पुस्तक गणित का जादू के पार्ट दस से। तो दोस्तों, यहाँ पर यह दो दोस्त मिलकर खेल रहे हैं एक खेल, जिसका नाम है चितपट का खेल, यानी गेम ऑफ हेड्स टेल्स। तो चलिए देखते हैं ये खेल जो है वो कैसे खेल रहे हैं और इस खेल को आखिर किसने जीता। तो देखिए, यहाँ पर आपको एक तो एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्या जो है बोर्ड पर दिख रही होगी और शुरू में लिखा है शुरू और अंत में लिखा है घर। तो इसी बोर्ड पर खेली जाएगी ये गेम। और साथ ही आपको दिख रहे होंगे सिक्के के दो पहलू। और क्या आप इन दोनों बच्चों के हाथ में कोई चीज़ देख पा रहे हैं? देखिए, यह येलो रंग का और यह लाल रंग के जो दो बटन हैं इनके हाथ में मौजूद है। तो इन बटन से भी खेला जाएगा ये खेल। तो देखते हैं कैसे खेला जाएगा। सबसे पहले देखिए, यह जो सिक्के का हिस्सा है ना, यह दर्शाता है क्या? यह है कौन सी साइड? यह है चित यानी कि हेड्स। और अगर सिक्के का यह हिस्सा सामने आता है तो ये बराबर होता है दस अंक के। तो यानी कि अगर किसी का सिक्का उछालने पर चित आता है यानी हेड्स आता है तो वो इंसान दस कदम आगे बढ़ जाएगा, उसे मिलेंगे दस अंक। और वहीं अगर किसी का यह वाला हिस्सा आता है सिक्के का, जिस तरफ एक लिखा है, तो यह हिस्सा है पट यानी कि टेल्स। और अगर किसी का पट यानी कि टेल्स आता है तो वो केवल एक स्टेप आगे बढ़ेगा, यानी उसे सिर्फ एक अंक मिलेगा। तो चलिए यह खेल शुरू करते हैं, जो कि ये दोनों दोस्त खेल रहे हैं, राज और मीनू। तो राज और मीनू के पास है दो बटन्स जो उन्होंने शुरुआत में रख दिए। अब सबसे पहले राज के हाथ में है सिक्का और वो उसे उछालेगा। तो राज ने सिक्का उछाला तो आया, क्या आया उसके सिक्के पर? उसके सिक्के पर आया चित्त यानी कि हेड्स। तो उसे मिलेंगे प्लस टेन। तो वो अपने बटन यानी येलो बटन को दस अंक आगे पहुंचा देगा। तो शुरू से लेकर दस तक कितने अंक गिने उसने? दस, और वो पहुंच गया दस अंक आगे, तो वो पहुंच चुका है दस पर। अब बारी है मीनू की। तो मीनू के हाथ में है सिक्का और उसने उसे उछाला और उसका आया पट यानी कि टेल्स, तो वो केवल एक अंक आगे बढ़ेगी, तो वो आ गई एक पर। अब वापस सिक्का गया राज के हाथ में और राज ने सिक्के को उछाला तो आया पट, और इस बार वो केवल एक अंक आगे बढ़ेगा। अभी वो दस पर है तो वो पहुंच जाएगा, ये तो बीस है, लेकिन हमें किस पे जाना है? क्योंकि वह दस पे था तो वो पहुंच जाएगा ग्यारह पर, तो वो अब ग्यारह पर पहुंच चुका है। अब वापस मीनू के हाथ में सिक्का है और उसने सिक्के को उछाला तो आया चित यानी कि हेड्स, तो वो उसे जाना है दस कदम आगे, यानी उसे मिले हैं प्लस टेन, तो वो जाएगी दस कदम आगे, यानी वो भी पहुंच गई ग्यारह पर। एक से ग्यारह तक हुए दस कदम।
अब इसी तरह सिक्का उछालते उछालते दोनों ने खेल को आगे पहुंचाया। पहले राज काफ़ी पीछे छूट रहा था, लेकिन फिर वो वापस से आगे पहुंच गया और अब दोनों ही पहुंच चुके हैं 89 पर, जो कि है घर से केवल 11 कदम दूर। तो देखते हैं अब कौन जीतता है आखिरकार, चलिए देखते हैं।
अब बारी है मीनू की। मीनू ने सिक्का उछाला, ओह मीनू का तो चित आ गया है यानी हेड्स, और वो दस कदम और आगे चलेगी। अभी वो है 89 पर और 10 कदम आगे बढ़ेगी तो वो पहुंच जाएगी निन्यानवे पर, यानी घर से सिर्फ एक कदम दूर। उसे बस एक अंक चाहिए घर तक पहुंचने के लिए। देखते हैं वो पहुंच पाएगी या नहीं। मुझे तो लगता है मीनू ही जीत जाएगी, आपको क्या लगता है? तो अब राज जो है उसने सिक्का उछाला और आया केवल एक। अब वो नब्बे पर पहुंच गया। मीनू ने सिक्का उछाला तो आया चित यानी कि हेड्स, तो वो दस कदम तो आगे बढ़ ही नहीं सकती, वो निन्यानवे पर है तो दस कदम की तो जगह ही नहीं है। अब यह देखिए निन्यानवे पर है ना वो, तो वो आगे नहीं बढ़ सकती। अब राज सिक्का उछालने वाला है, देखते हैं अगर उसका चित आ गया तो वो सीधा घर पहुंच जाएगा, और अगर पट आया तो उसे काफ़ी समय लगेगा। देखते हैं क्या आता है। उसने सिक्का उछाला और लीजिए राज का आया है चित यानी हेड्स, तो वो पहुंच गया दस कदम आगे यानी घर पर, नब्बे से सीधा सौ पर। और कौन जीत गया? जीत गया है हमारा यह राज का बटन, यानी कि जो घर पर पहुंच गया है पीले रंग का। तो हमारा राज जो है वो जीत चुका है, तो हमने उसे ताज पहना दिया है। तो दोस्तों हमने देखा ये खेल जो था चितपट का खेल यानी game of heads and tails, जिसमें हमने अंक जोड़े और आगे आगे बढ़ते गए। तो आप भी अपने दोस्तों के साथ ये खेल ज़रूर खेलिएगा और देखिएगा कि कौन जीतता है।